नमस्कार, मैं डॉक्टर ज्ञानदेव मणि त्रिपाठी NIOS की ओर से आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। आज की चर्चा में हम पाठ्यक्रम 502 के ब्लॉक तीन में दिए गए विषय बालिका शिक्षा की योजनाएँ पर चर्चा करेंगे। बालिका शिक्षा की योजनाओं पर चर्चा करने के पूर्व हमने बालिका शिक्षा संबंधी चर्चा की थी, इसे ध्यान में रखते हुए हम उन तथ्यों को ज़रूर ध्यान में रखेंगे जो हमने बालिका शिक्षा की चुनौतियों के रूप में रेखांकित किया था। इन योजनाओं में हम यह देखने की कोशिश करेंगे या इन योजनाओं के माध्यम से कि क्या ये योजनाएँ बालिका शिक्षा की उन चुनौतियों को दूर करने में, उन समस्याओं को दूर करने में सक्षम है या नहीं। बालिका शिक्षा को विभिन्न तरह से बढ़ावा देने के लिए कई योजनाएँ राज्य स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर चलाई जा रही हैं, जिनका एक तरह से फोकस ये है कि किस तरह हम जो सामाजिक चुनौतियाँ हैं, बालिका शिक्षा को जिस तरह से, जिस गति से बढ़ना चाहिए था, उस गति से उसमें बढ़ोतरी नहीं हो रही है। उसके तीन मुख्य कारण रेखांकित किए गए हैं, जो सामाजिक चुनौतियाँ हैं, जो आर्थिक चुनौतियाँ हैं और जो संरचनात्मक चुनौतियाँ हैं। सामाजिक चुनौतियों का मतलब है कि अभी भी समाज में यदि एक परिवार के पास इतनी ही धनराशि है कि वह परिवार के किसी एक बच्चे को अच्छे स्कूल में, मेरा तात्पर्य अच्छे स्कूल का यह है कि वह किसी निजी विद्यालय का पर्याय है, जिसे हम अच्छा स्कूल कहते हैं। किसी अच्छे स्कूल में पढ़ाना हो तो फिर बहुत आराम से ये तय कर लिया जाता है कि बेटा जो है वो इस निजी विद्यालय में या इस प्राइवेट स्कूल में पढ़ने जाएगा और बेटी सरकारी स्कूल में पढ़ने जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा है सरकारी स्कूलों में पढ़ाई नहीं होती, लेकिन यह जो मानसिकता है जिसमें एक परिवार का मुखिया यह मानता है या मानते हैं कि अच्छी शिक्षा तो प्राइवेट स्कूलों में मिलेगी और वहाँ जाने का हक सिर्फ़ बेटे को है। दूसरी आर्थिक चुनौतियों का है, जो फोकस है कि भाई ऐसी लड़कियाँ जो किसी कारणवश नहीं पढ़ पाती क्योंकि उनके परिवार के पास पैसा नहीं है, परिवार खर्च नहीं कर सकता, तो ऐसे में आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए कुछ योजनाएँ चलाई जा रही हैं और चलाई गई हैं जिससे बालिकाओं के पढ़ने का मार्ग प्रशस्त हो। तीसरी समस्या जो है जिस पर बालिका शिक्षा की योजनाएँ फोकस करती हैं वो है संरचनात्मक चुनौतियाँ। विद्यालयों में कई ऐसी चुनौतियाँ हैं जो संरचनात्मक चुनौतियों से एक तरह से जुड़ी हुई हैं, जिसमें बच्चियों के लिए या लड़कियों के लिए उचित सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है, जैसे शौचालय हो या पेयजल हो या सुरक्षा का मामला हो। यदि ऐसा नहीं है तो वो उन विद्यालयों में जाने से सहमती हैं या जाना नहीं चाहती हैं। ऐसी परिस्थिति में जो योजनाओं के फोकस का मुख्य बिंदु है, जिससे हम बालिका शिक्षा को आगे बढ़ा सकते हैं। जो काम हमें आगे करने होंगे उसमें मुख्य है नीतियों में सकारात्मक परिवर्तन करना, सहायक संरचनाओं का निर्माण करना, बच्चियों को आर्थिक सहयोग देना और विभिन्न तरह की छात्रवृत्तियों के द्वारा इनको सहयोग देना, प्रोत्साहित करने वाले कार्यक्रमों का आयोजन करना। प्रोत्साहित करने वाले कार्यक्रमों के आयोजन से तात्पर्य यह है कि विद्यालयों में इस तरह के कार्यक्रम अनवरत हम चलाएँ या चलाते रहें, जिनमें बालिकाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए हमें अधिक से अधिक अवसर उनको आगे बढ़ाने का मिले और उनको प्रोत्साहित करने का मिले। धीरे धीरे हमारे सरकारी विद्यालयों में विशेष करके इस तरह के कार्यक्रम कम होते जा रहे हैं, तो ऐसे कार्यक्रमों की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए जिसमें बालिकाओं की भागीदारी अधिक से अधिक हो। तो ये जो बालिका शिक्षा के को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर जो कुछ मुख्य योजनाएँ हैं, हम उनके बारे में थोड़ी जानकारी आपको देना चाहेंगे। मुख्य रूप से जो एन पी ई जी एल कार्यक्रम है, जो एक तरह से बीसवीं सदी के अंतिम दशक में शुरू हुआ था, प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा हेतु राष्ट्रीय कार्यक्रम एन पी ई जी एल, यह वह कार्यक्रम था जिसमें कोशिश की गई कि बालिका शिक्षा को लेकर जो ड्रॉप आउट की समस्या है या अधिक उम्र में लड़कियों के नहीं पढ़ने जाने का एक संकोच है, उससे कैसे निपटा जाए, उस समस्या से कैसे बाहर निकला जाए। तो इस कार्यक्रम की शुरुआत जब हुई थी उसके पीछे का मूल मामला था कि नामांकन बच्चियों का या बालिकाओं का अधिक से अधिक नामांकन स्कूलों में हो, जो ड्रॉप आउट कर गई हैं उसको ऐसे केंद्रों पर रखकर कम दिनों का आवासीय कार्यक्रम चलाकर और फिर से मुख्य धारा में शामिल किया जाए, छात्राओं को जीवन कौशल की जानकारी दी जाए और साथ ही साथ विद्यालय में ठहरने के लिए जिस तरह से सामाजिक जागरूकता की आवश्यकता है वो इन्हें उपलब्ध कराया जाए। जो प्रारंभिक उद्देश्य था एन पी ई जी एल का, वो था ऐसी सुविधाओं का निर्माण एवं प्रसार करना जिससे बालिकाओं की पहुंच एवं ठहराव विद्यालय में आसानी से हो तथा जिसमें महिलाओं एवं बालिकाओं की अधिक से अधिक सहभागिता हो। एक ऐसा कार्यक्रम था जो महिलाओं द्वारा महिलाओं के लिए था, national programme for education of girls at elementary level. दूसरा फोकस या दूसरा मुख्य उद्देश्य था विभिन्न हस्तक्षेपों द्वारा शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार एवं महिला सशक्तिकरण के लिए बालिकाओं की शिक्षा के औचित्य एवं गुणवत्ता पर ज़ोर। महिला सशक्त हो, महिला सशक्तिकरण के लिए बालिका बालिकाओं की शिक्षा इतनी अनिवार्य है, इतनी आवश्यक है, इसको ध्यान में इस कार्यक्रम में रखा गया था। इस कार्यक्रम के जो फोकस या केंद्रक थे वो था राष्ट्रीय, राज्य एवं जिला स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा में सक्षम संस्थाओं को सुदृढ़ करना, दूसरा जेंडर संवेदनशील प्रशिक्षण कार्यक्रम का निर्माण करना, तीसरा क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षण अधिगम सामग्री के निर्माण हेतु विभिन्न संस्थाओं से तारतम्य बिठाना, चौथा क्षेत्रीय भाषाओं में शिक्षण सामग्री शिक्षण अधिगम सामग्री के निर्माण हेतु विभिन्न संस्थाओं से तारतम्य बिठाना, चौथा शिक्षा तंत्र को महिलाओं एवं बालिकाओं हेतु सहज एवं सुगम बनाना, पांचवा लिंग भेद को दूर करना, छठा प्रारंभिक शिक्षा में बालिकाओं की प्रतिभागिता बढ़ाना और अंतिम बिंदु जो फोकस बिंदु था मुख्य रूप से वो था प्रारंभिक शिक्षा के स्तर पर लड़कियों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना। यह कार्यक्रम मुख्य रूप से महिला समाख्या द्वारा संचालित किया। जिन राज्यों में महिला समाख्या थी वहाँ महिला समाख्या द्वारा संचालित किया गया और जिन राज्यों में महिला समाख्या नहीं थी उन राज्यों में इस कार्यक्रम का संचालन एक जेंडर सेल बनाकर किया गया। हम सब जानते हैं कि जब सर्व शिक्षा अभियान का संचालन राज्य स्तर पर एक ऐसी समिति द्वारा किया जाता है कि सभी राज्यों में जो सरकारी तंत्र के साथ रहते हुए भी एक स्वतंत्र इकाई है या यूँ कह लीजिए कि एक एनजीओ है जो इसका संचालन करती है विभिन्न राज्यों में, तो यदि वहाँ महिला समाख्या उस राज्य में कार्यरत नहीं थी तो इस संस्था में जो सरकार द्वारा पोषित है उस संस्था में एक सेल बनाया गया, जेंडर सेल। उद्देश्य यही था कि बालिकाओं को अधिक से अधिक शिक्षा के दायरे में शामिल किया जाए और उनकी समस्याओं का समाधान करते हुए शामिल किया जाए। उनकी समस्याएँ यथावत बनी रहे और आप शामिल करें तो वो फिर वापस उसी दुनिया में लौट जाएँगी, यानी फिर से ड्रॉप आउट होने लगेगा। तो कोशिश ये की गई थी और उसका प्रतिफल भी आज देखने को मिलता है कि ठहराव बढ़ा है। दूसरी महत्वपूर्ण कोशिश जो इक्कीसवीं सदी के प्रारंभ में सर्व शिक्षा अभियान के साथ साथ शुरू हुई थी, वह थी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। वास्तव में यह आवासीय विद्यालय की एक संकल्पना थी जिसे उन स्थानों पर खोला जाना था जहां महिला साक्षरता दर 30 प्रतिशत से कम थी। तो ऐसी कम साक्षरता वाले प्रखंडों में या खंडों में, ब्लॉकों में एक ऐसा विद्यालय खोला जाना था जिसमें 50 या 100, ये दो मानक थे उसके, 50 पर भी 50 लड़कियों के लिए भी और 100 लड़कियों के लिए भी खोले गए। ऐसा विद्यालय जिसमें 50 लड़कियां या 100 लड़कियां रहें और पहली से आठवीं तक की शिक्षा प्राप्त करें। और ये सुदूर इलाकों में ज़्यादा से ज़्यादा खोलने की योजना थी, विशेष करके जहां शैक्षिक रूप से पिछड़े हुए प्रखंडों में तो खोला ही जाना था, जहां अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पिछड़ी जाति और अल्पसंख्यक समूहों की बालिकाओं के लिए आवासीय अपर प्राइमरी विद्यालयों की स्थापना करना इस कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य था। केजीबीवी की स्थापना इन तीन क्षेत्रों में विशेष तौर पर की गई। पहला क्षेत्र था जहां शैक्षिक रूप से पिछड़े ब्लॉक, जहां ग्रामीण महिला साक्षरता दर 30 प्रतिशत से कम थी। शहरी क्षेत्र जहां महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से कम थी और अल्पसंख्यक बहुल क्षेत्रों में केंद्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई। केंद्रीय विद्यालयों का एक बहुत ही बढ़िया पक्ष यह था कि यह आवासीय विद्यालय थे। तो आवासीय विद्यालय में जिन कारणों से लड़कियां स्कूल पढ़ने नहीं आती थी, एक तरह से वो कारण खत्म हो गए। रास्ते की सुरक्षा एक बड़ा मामला होता है, विशेष करके ग्रामीण और पहाड़ी क्षेत्रों में।
जहाँ अभिभावक अपनी बच्ची को या बड़ी होती बच्चियों को सुरक्षित महसूस नहीं करते और इस कारण भी पढ़ने के लिए नहीं भेजते हैं। इनके आवासीय विद्यालय हो जाने से अब उन्हें सहूलियत हो गई और उन्हें लगा कि उनकी बेटी या बढ़ती हुई उम्र की बेटी अब सुरक्षित रह सकती है किसी छात्रावास में। तो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का यह रूप बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने में या बालिका शिक्षा को आगे करने में बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। यहाँ मैं इस संदर्भ में उस एक विद्यालय का जिक्र करना चाहूँगा जिसे मैंने स्वयं भी देखा है। और यह विद्यालय जिनके नाम पर है कस्तूरबा गांधी, जीवन में पहली बार वो गांधी जी के यानी अपने पति के आग्रह पर या निर्देश पर जो भी आप कहें, भितिहरवा एक स्थान है बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में। वहाँ जब गांधी ने नवंबर 1917 में आश्रम की स्थापना की तो कस्तूरबा गांधी वहाँ गईं और वहाँ रहीं। इनके जिम्मे ये काम था कि ये ग्रामीण महिलाओं को शिक्षित करें और स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करें। तो यह एक तरह से पहला आश्रम है जहाँ एक शिक्षिका के रूप में कस्तूरबा गांधी ने अपनी भूमिका निभाई। जहाँ अभी वो आश्रम है, सड़क के एक तरफ यह आश्रम है गांधी जी का और दूसरी तरफ वर्तमान हमारा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय है, जो वहाँ की एक स्थानीय संस्था, स्वयंसेवी संस्था दीप द्वारा संचालित है। वहाँ जाकर देखने का मुझे जो मौका मिला, मैंने यह महसूस किया कि जो सुविधाएं, जो सहूलियतें इन बच्चियों को वहाँ दी जा रही हैं, उससे उनके बढ़ने का, उनके विकसने का जो अवसर मिला है वो अद्भुत था। ये सभी थारू जनजाति की बच्चियाँ थीं जिन बच्चियों ने वहाँ नामांकन कराया था, जो वहाँ रहती हैं। वैसी स्थिति में वहाँ का जो पूरा माहौल था वो सीखने के अनुकूल था और इन बच्चियों के स्तर पर जाके इनको सीखने का अवसर दे रहा था। जो अंतिम योजना है जिस पर आज हम लोगों को बातचीत करनी आवश्यक है, वो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। आप सब जानते हैं, आपके आसपास यह योजना आजकल चल रही है और हमारी वर्तमान सरकार जो माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चल रही है, उनकी यह एक महत्वाकांक्षी योजना है जिसमें तीन विभागों ने समेकित रूप से महिला बाल विकास, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग, मानव संसाधन विकास, तीनों ने मिलकर एक ऐसी संरचना बनाई है जिसमें वो लड़कियों के आगे बढ़ने की उन समस्याओं का समाधान कर सके। शुरू शुरुआत तो लिंग अनुपात को ठीक करने से हुई है कि एक तरफ हम कहते हैं कि हमारा समाज शिक्षित हो रहा है, आगे बढ़ रहा है, और दूसरी तरफ लगातार लड़कियों की संख्या घट रही है, लिंग अनुपात घट रहा है, प्रति हजार एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या घट रही है। तो यह जो लिंगीय गड़बड़ हो रहा है समाज में, इस कार्यक्रम के द्वारा उसे भी कोशिश की जा रही है कि हम लड़कियों के प्रति संवेदनशील बनाएँ लोगों को। यदि ये बच्चियाँ ही नहीं नहीं होंगी, बेटियाँ ही नहीं होंगी तो फिर महिला सशक्तिकरण की बात किन के लिए होगी? तो महिलाएँ सशक्त बने और बेटियों को हम बचाएँ और उनको पढ़ाएँ, पढ़ा के सशक्त समाज और समावेशी समाज के विकास में उनकी भूमिका सुनिश्चित करें। यह इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। आज हमने जिन योजनाओं पर आपके साथ चर्चा की, ये योजनाएँ मुख्य रूप से बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए चल रही हैं। एक और योजना जो आपके राज्य में चल रही हो उसके बारे में आपको जानना चाहिए। मैं उदाहरण के तौर पर सिर्फ बिहार में चलने वाली मुख्यमंत्री साइकिल योजना का जिक्र यहाँ आपके सामने करना चाहता हूँ, जिस योजना में इस उम्र की लड़कियों को साइकिलें दी गईं ताकि वो आगे पढ़ सकें और उसका प्रतिफल बहुत साफ साफ अब बिहार के गाँवों में दिखाई देता है, जहाँ पगडंडियों से एक साथ आठ दस साइकिल पर सवार लड़कियाँ अब उच्च विद्यालयों की ओर पढ़ने के लिए जाती हैं, जहाँ पहले पारिवारिक बंदिशों और सामाजिक गड़बड़ियों के कारण वो नहीं जा पाती थी, वहाँ इस साइकिल ने उनके सपनों को पंख दे दिया या उनके सपनों को पहिया दे दिया, जिस पर वो चल के अब अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त कर सकती हैं। इस परिचर्चा में आज बस इतना ही। आप सबका इस परिचर्चा में, इस चर्चा में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।